घर के अंदर झूठों की एक मंडी है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
अभी पता चलेगा।
हमेशा सीधा बोलें, सच बोलें।
झूठों ने झूठों से कहा है सच बोलो, झूठों ने झूठों से कहा है सच बोलो।
गजब बेइज्जती है।
ये वीडियो इस समय सोशल मीडिया में जम के वायरल हो रहा है, जिसमें देखा जा सकता है कि Sudhir Choudhary जिंदगी में एक ही नियम रखने की बात कर रहे हैं।
जिंदगी में एक ही नियम रखें, हमेशा सीधा बोलें, सच बोलें और मुंह पर बोलें।
क्या बोला तूने?
हमेशा सीधा बोलें, सच बोलें और मुंह पर बोलें।
जो अपने होंगे वो समझ जाएंगे और जो नाम के होंगे वो दूर हो जाएंगे।
नो? तू क्या समझा बे? हैं?
Sudhir Choudhary के ज्ञान को सुनने के बाद आप लोग स्मृति ईरानी का ये वीडियो शेयर करते हुए कह रहे हैं कि स्मृति ईरानी ठीक ही थी।
नहीं है, मैं भी पूछ सकती हूँ सुधीर जी, क्या हुआ जब आप जेल में थे?
अब social media user Sudhir Choudhary के इस ज्ञान पर अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। तो इसी पे तारक ठक्कर नामक यूजर लिखते हैं, आप काफी ज्ञान बांट चुके हो, बस आपको खुद अमल करना बाकी है। तो एक और यूजर लिखते हैं, लगता है महाशय सामने आईना रखकर अपने आप को समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
सही पकड़े हैं।
तो मुकेश मीना लिखते हैं, सच बोल रहा हूँ कि चापलूसी के लिए पूरे देश के लोगों को गुमराह कर रखा है। सच बोलने वाले सुधीर जी झूठ तंत्र के डिबेट चलाते हो। सच तो आज के दौर में मीडिया में है ही नहीं, आपको शर्म आनी चाहिए। याद रखना, सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। तो वरिष्ठ पत्रकार अजीत अंजुम लिखते हैं, आपकी ही नसीहत पर अमल करते हुए आपके बारे में सच बोल रहा हूँ कि आप तिहाड़ रिटर्न है। आप सौ करोड़ की वसूली में जेल गए थे, आप एक महीने तिहाड़ जेल में रहे थे, आप स्टिंग ऑपरेशन में ब्लैकमेलिंग करते धराए गए थे।
बस रुलाएगा क्या?
तो भाई वैसे तो ये लोगों के निजी विचार है जिनके समर्थन हम बिल्कुल भी नहीं करते हैं, लेकिन आप इन सब चीजों को लेकर क्या सोचते हैं, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें।